हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Dr Teeth में आपका स्वागत है। मैं हूँ doctor Hina, a full time dentist और पार्ट टाइम यूट्यूबर, और यहाँ मैं वीडियोस बनाती हूँ दांतों से रिलेटेड, दांतों की सही जानकारी आप तक पहुँचाने के लिए। ओह वेट डॉक्टर हिना, आज हम किस बारे में बात करने जा रहे हैं? आज हम बात करेंगे gum recession के बारे में। हमारे पास पेशेंट आते हैं और अक्सर ये कहते हैं कि हमारा मसूड़ा हमारे दांतों को छोड़ रहा है, या दूसरे शब्दों में कहें हमारा मसूड़ा दांतों से अलग हो रहा है, दांतों के बीच में जगह दिखने लगी है, दांत थोड़े लूज होने लगे हैं। ऐसी ही कंप्लेन बहुत सारे पेशेंट करते हैं और ये है gum recession. तो इसमें क्या होता है, हमारे मसूड़े हमारे दांतों को छोड़ देते हैं। नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, हमारे मसूड़े हमारे दांतों को चारों तरफ से पकड़ के रखते हैं कॉलर की तरह। जैसे आपकी शर्ट की कॉलर होती है ना, आप बटन बंद करते हो जो पूरा कॉलर होता है, उसी तरह आपके गम्स या आपके जिंजाइवा जो है पूरे दांतों को चारों तरफ से पकड़े रहता है। लेकिन कई वजह होती हैं जिसकी वजह से ये उसको छोड़ देता है, उससे अलग हो जाता है, वो वजह हम देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी डेंटल कम्युनिटी में आपका स्वागत है। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आपके कोई भी सवाल हैं, कोई भी क्वेरी है। तो आते हैं gum recession की वजह से क्या-क्या हो सकता है। gum recession की वजह से सबसे पहला प्रॉब्लम जो आपको हो सकता है वो है सेंसिटिविटी। हमारी जड़ें जो होती हैं वो ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, तो जब हमारी जड़ें दिखने लगी हैं, वहाँ पे अब मसूड़े नहीं रह गए हैं, तो सेंसिटिविटी होगी पेशेंट को। दूसरा क्या है, दांतों के बीच में गैप दिखेंगे जो बहुत ही ख़राब लगता है, और दांत लंबे दिखेंगे, ठीक है, वो भी देखने में बहुत ख़राब लगता है। तो पेशेंट की कंप्लेन खूबसूरती को लेके भी रहती है कि अब मेरे दांत अच्छे नहीं लग रहे हैं। फिर दांत हिलने भी लगेंगे और अगर ये कंडीशन बहुत सिवियर हो जाती है तो हमारे दांतों की हड्डियाँ गलने लगती हैं और इससे हमारा दांत ढीला होके पूरा निकल सकता है। तो इस कंडीशन को सीरियसली लें, शुरुआती दौर में ही इसका ट्रीटमेंट करेंगे तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जितना ज़्यादा डिले करेंगे उतनी प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी। तो gum recession की क्या-क्या वजह हो सकती है? सबसे पहली वजह है कि अपने दांतों को सही से ब्रश ना करना, अपने मुंह की सफाई का ध्यान नहीं रखना। तो जब हम अपने मुंह की सफाई नहीं करते हैं ठीक से, तो वहाँ पे प्लाक इकट्ठा होगा, कैलकुलस बनेगा, उसकी वजह से बहुत सारे बैक्टीरिया आपके मसूड़ों पे आ जाएंगे और वहाँ पे एक पॉकेट बन जाएगा, वहाँ पे एक गड्ढा सा बन जाएगा दांत और मसूड़े के बीच में। अगर इसका सही समय पे इलाज ना हो तो आपके दांतों की हड्डियाँ भी गल सकती हैं।
दूसरा कारण है जेनेटिक। अगर ख़ानदानी तौर पे या जेनेटिक तौर पे आपके मसूड़ों की क्वालिटी जो है वो पतली है, मतलब आपके जो स्किन है मसूड़े की वो पतली है, तो उसकी वजह से भी रिसेशन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अगर आप ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट करा रहे हैं, यानी कि आपने दांतों में तार लगवाया है दांतों को सीधा करने के लिए, तो भी इसके चांसेस बढ़ जाते हैं। और एक और बहुत बड़ी वजह है कि अगर आप ब्रश बहुत ज़्यादा करते हैं, ब्रश को बहुत ज़्यादा नहीं करना है, मतलब बहुत दांतों को मसूड़ों को नहीं रगड़ना है और दाएं बाएं वाली ब्रश नहीं करनी है हमको, हमको ऊपर नीचे वाली ब्रश करनी है। दाएं बाएं ब्रश करने से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है और आपके दांत भी घिस सकते हैं, जो कि सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो किसी भी चीज़ की अति नहीं अच्छी होती, ना बहुत ज़्यादा ही ब्रश करें और ना ही इतना कम करें कि वहाँ पे बैक्टीरिया इकट्ठा हो। अब हम देखते हैं कि कैसे हम अपनी तरफ से इसको ठीक कर सकते हैं या ठीक करने की कोशिश कर सकते हैं। पहला है ब्रश। किस तरह का ब्रश यूज़ करें? दो तरह के ब्रशेस मार्केट में अवेलेबल हैं। एक होता है मैनुअल, यानी कि आपको हाथ से उसको यूज़ करना है, और एक होता है electric toothbrush. Electric toothbrush battery से चलता है, आप में बटन प्रेस करोगे और वो दांत क्लीन करेगा। तो अगर आप Electric Toothbrush यूज़ कर रहे हैं तो आप ध्यान दें कि आप अपने मसूड़ों पे बहुत ज़्यादा फोर्स ना लगने दें। तो अगर आप वो फोर्स नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं तो आप मैनुअल ब्रश ही इस्तेमाल करें। मैं अपने recommended oral hygiene products comment section में मेंशन कर दूंगी, इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर देखिएगा। फिर है ब्रश को पकड़ने का तरीका। अपने ब्रश को पूरी हथेली से ना पकड़ें, ऐसा करने से बहुत ज़्यादा फोर्स से आप ब्रश कर सकते हैं। सो ब्रश को लाइटली अपने हाथों में लें और ऊपर नीचे की तरफ ब्रश करें, दाएं बाएं ब्रश ना करें और अपने दांतों मसूड़ों को घिसे नहीं। सॉफ्ट अल्ट्रा सॉफ्ट टूथब्रश भी अवेलेबल है मार्केट में, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं अगर आपको gum recession की प्रॉब्लम है। सिगरेट पीने वालों के मसूड़ों में कम खून पहुंचता है, जिसकी वजह से ये दिक्कत हो सकती है, तो सिगरेट मत पिएं, छोड़ दें। बाकी और भी बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है सिगरेट पीने से, कैंसर वगैरह, उसके बारे में अगले वीडियो में बात कर सकते हैं। तो अपनी तरफ से कोशिश करने के बाद आप और क्या कर सकते हैं? सबसे अच्छी चीज़ जो आप अपने हक में करेंगे वो है कि एक डेंटिस्ट को ज़रूर दिखाएं। शुरुआती दौर में अगर आपने डेंटिस्ट को दिखाया तो वो स्केलिंग और रूट प्लेनिंग करेगा, यानी कि प्रोफेशनल क्लीनिंग करेगा आपके दांतों की। इससे आपके प्लाक, कैलकुलस, सारे बैक्टीरिया वहाँ से हट जाएंगे और मसूड़ा अपने आप धीरे-धीरे दांतों को दोबारा पकड़ने लगेगा, ठीक हो जाएगा।
अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब है तो उस केस में फ्लैप सर्जरी की जाती है। फ्लैप सर्जरी में क्या करते हैं, आपके मुंह के किसी हिस्से से, यूजुअली तालू से, पैलेट से स्किन या टिश्यू काट के आपके उस जगह पे लगा देते हैं जहाँ पे मसूड़े की कमी है और उसको सिल देते हैं। अगर आपके दांत हिलने लगे हैं और हड्डियां भी गल चुकी हैं तो उस केस में हम बोन ग्राफ्टिंग करते हैं। बोन ग्राफ्टिंग एक ऐसा तरीका है जिससे हम बोन को दोबारा वापस बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये मेन प्रोसीजर्स हैं जो किए जा सकते हैं gum recession को ठीक करने के लिए। बाकी सही ब्रशिंग के साथ एक अच्छा Mouthwash भी यूज़ किया करें। यूट्यूब या अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे आपको बहुत सारी ऐसी जानकारी मिलेगी कि घरेलू उपाय से ठीक करें। तो आपकी सिचुएशन क्या है वो आपका डेंटिस्ट बहुत बेहतर समझेगा कंपैरेटिवली किसी भी एक नॉन प्रोफेशनल यूट्यूबर के। तो उनके चक्कर में ना पड़ें, सिर्फ व्यूज़ बढ़ाने और पैसा कमाने की बात होती है। सही जानकारी के लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।